नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ सुक्कू कॉफ़ी। अब ये जो कॉफ़ी होती है ना, ये दूध में भी बनाई जाती है और पानी में भी बनाई जाती है। तो मैंने दूध वाली तो आपको बता दी, आज पानी वाली बताने जा रही हूँ। और ये जो कॉफ़ी होती है ना, इसके काफ़ी ज़्यादा फ़ायदे हैं। इससे सबसे पहले तो आपका जो डाइजेशन है वो इम्प्रूव होगा। और इसके लिए जो ये सुक्कू कॉफ़ी होती है ना, इसके लिए सबसे पहले एक पाउडर बनाया जाता है जिसे आप लंबे समय तक रख सकते हैं। उसके लिए गैस को ऑन करके आपको तवा रख देना है। तवे पर कुछ भी नहीं डालना है, डायरेक्ट डाल दें एक चौथाई कप साबुत धनिया, 20 से 25 साबुत काली मिर्ची, 4 से 5 छोटी वाली हरी इलायची और ना 10 से 12 सौंठ यानी कि सूखी अदरक। अब इन सभी को आपको धीमी आंच पर 4 से 5 मिनट के लिए भूनना है। देखिए ये जो कॉफ़ी है ना, अगर आपको सर में भी दर्द हो रहा है तो आप इसे पियेंगे ना तो वो अच्छे से ठीक हो जाएगा। इसके काफ़ी ज़्यादा फ़ायदे हैं ये सुक्कू कॉफ़ी। तो देखिए ये जो सारी चीज़ें ना आपको धीमी आंच पर ही भूननी है, इसे आपको जलाना नहीं है। इसलिए लगभग 3 से 4 मिनट तक बिल्कुल लो फ्लेम पर इसे रोस्ट कर लीजिए, यानी कि भून लीजिए। उसके बाद इन सभी चीज़ों को आपको एक मिक्सर जार में डाल देना है और इसे ढककर आपको पीस लेना है। जब आप इसे पीस लेंगे तो एक पाउडर की तरह तैयार हो जाएगा। अब इस पाउडर को आप कोई भी इस तरह से कंटेनर में, एयर टाइट कंटेनर या कांच की बर्नी में भरकर काफ़ी समय तक रख सकते हैं। और अब इसमें से कैसे कॉफ़ी बनाई जाती है, देखिए एक तो दूध वाली होती है, उसके लिए आपको दूध को उबाल आने तक पकाना है और उसके बाद दूध में ये एक चम्मच डालकर अच्छे से मिलाकर छानकर पी सकते हैं। अब पानी वाली कॉफ़ी कैसे बनानी है, उसके लिए गैस को ऑन करके एक बर्तन रख दे। जितने लोगों के लिए आप कॉफ़ी बना रहे हैं ना, उस हिसाब से आपको उतना कप पानी डालना है। जैसे कि मैं एक, एक जने के लिए कॉफ़ी बना रही हूँ तो मैंने एक कप ही पानी डाला है और उसके अंदर आपको ये पाउडर आधी चम्मच जितना डालना है और 1 से 2 उबाल आने तक इसे हमें पकाना है। देख सकते हैं इसमें उबाल अच्छे से आ गया है, मिक्स कर लेंगे और अब इसे हम छान लेंगे। तो देखिए जैसे हम काढ़े वगैरह सब पीते हैं तो ये भी एक ट्राई कीजिएगा, ये बढ़िया सी कॉफ़ी है, इसके काफ़ी ज़्यादा फ़ायदे हैं। तो ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स बताएं कि आपको ये सुक्कू कॉफ़ी कैसी लगी है। अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए thank you for watching.